ओम शान्ती 17-8-2022 यानि 17 अगस्त 2022 की मुरली की धारना के लिए मुख्यसार पहला है उची कमाई करने के लिए बुद्धी का योग और सबसे तोड एक बाप से जोड़ना है बाबा कहते हैं अगर तुमको सबसे उची कमाई करनी है सबसे बड़ी कमाई करनी है तो तुम्हें बुद्धी का योग और सबसे छोड़ा देना है सबसे बुद्धी का योग तोड़ देना है और के बल बाप से योग जोड़ना है सच्चे बाप को याद कर सचखंड का मालिक बनना है जो हमारा सच्चा बाप है परमपिता परमात्मा उसको याद करके जो सचखंड है उसका मालिक बनना है सचखंड यानि सही का खंड और जूट का नहीं जैसे ब्रह्मा बाप एक जान को धारन कर संपूर बनते हैं ऐसे ही बाप समान संपूर बनना है जैसे ब्रह्मा परमपिता परमात्मा का एक जान को धारन करके संपूर बन जाते हैं ऐसे ही बाप के समान तुमको भी संपूर बनना है बरदान है अटूट निस्चे के आधार पर बिजय का अनुभौ करने वाले सदाहर्सित और निस्चिंत भव निस्चे की निसानी है मनसा बाचा करमड़ा संबंध संपर्क हर बात में सहज बिजयी जहाँ निश्चे अटूट है, वहाँ बिजय की भावी टल नहीं सकती, ऐसे निश्चे बुध्धी सदाहर्सित और निश्चिंत रहेंगे, किसी भी बात में यह क्या क्यों कैसे कहना भी चिंता की निशानी है, निश्चे बुध्धी चिंतित आत्मा का स्लोगन है, बाबा कह बाबा कहते हैं जो निष्चे बुद्धी होंगे। वो सदा हर्सित रहेंगे। जिनकी बुद्धी निष्चे होगी, उन्ने भगवान पर भरोसा रहेंगे। जो भी होगा उसको भी सही ही मानेंगे। कि जो हुआ अच्छा हुआ, जो होगा वो атचा होगा। वो बुराई म भी अच्छाई का अनुभाव करेंगे और चिंता नाम की चीज उनके पास नहीं होगी इस लोगन है सदा प्रसंचित रहना है तो बुद्धी रूपी कंप्यूटर में फूल स्टाप की मात्रा लगाओ बाबा कहते हैं अगर तुम्हें सदा प्रसंचित रहना है यानि सदा ख ठीके ओम्शंटी